S.N.L.I.V. सच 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 से आधि एक महिला के स्टेट बैंक की एटियम कार्ड की हेरा फेरी कर 35,000 रुपई की निकाशी कर लेने का मामला उजागर हुआ है बता दे की कोईरी गावा के सुरेंदर प्रसाद की पतनी इंदू देवी अपने बेटी निशा कुमारी के साथ स्टेट बैंक की एटियम से शनिवार को खरीब 11 बजे एटियम से पैसे निकालने आई थी स्टेट बैंक का एटियम बंध होने के कारण वह जामो रोड स्थित एक्सिस बैंक की एटियम में पहुँची वहाँ पहले से एक व्यक्ति पैसे की निकाशी कर रहा था इंदू देवी ने पैसे निकाले के दोरान उससे मदद मांगी पहली बार तो ठग ने पांच हजार रुपए निकाल कर इंदू देवी को दे दिया लेकिन इसी बीच उसने एटियम कार्ड की हेरा फेरी कर दी वहाँ से महिला का एटियम कार्ड लेकर बढ़हरिया बाजार के तरवारा रोड इस्थित बैंक ओफ इंडिया की एटियम में पहुँच गया जहांसे ठग ने 35,000 रुपए की निकाशी कर ले इस बात की जानकारी पीडिता को तब हुई जब उसके मोबाइल पर पैसे की निकाशी का मैसे जाने लगा बता दे कि ठग ने इंडु देवी को हिराफेरी कर जो एटियम काट दिया है उस पर चुन्नू अंसारी अंकित है इस संबन में पीडिता ने ठाने में आवेदन देकर एटियम ठक के खिलाफ आवेदन देकर उसके खिलाफ का रवाई करने वो पैसे की रिकवरी करने की मांग की है इसे लाइफ से परवेज़कतर की रिपोर्ट देश और दुनिया की ऐसी ही खवरों को पाने के लिए जुड़े रही हमारे साथ और हाँ अगर आप वीडियो को फैसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फैसबुक पेज को लाइक करें और अगर आप YouTube पर देख रहे हैं तो YouTube चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलिए वीडियो को लाइक कीजिए, शेर कीजिए और अपने कमेंट जरूर